दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही सिंपल और लो बजट हाउस प्लान की। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे जिसका साइज़ भी 28 क्रॉस 28 है। 28 बाई 28 फीट में ये हाउस प्लान किया है। इसकी 28 फीट चौड़ाई है और 28 फीट ही इसकी लंबाई है और बहुत ही सिंपल और लो बजट प्लान किया। हमारे सब्सक्राइबर थे वो कह रहे थे और हमारे पेड यूजर्स भी थे, उन्होंने इस मॉडल की डिमांड की थी। तो उन्होंने बोला था कि मुझे लो बजट हाउस प्लान चाहिए, तो उन्हीं के कहने पर इस पूरा मॉडल को डिज़ाइन किया। तो आप भी अगर ऐसे मॉडल डिज़ाइन करवाना चाहते हैं तो आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर आपको हमारा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप हमें कांटेक्ट करें। मैं आपसे बात करके आपकी रिक्वायरमेंट को समझ करके कि आपके अकॉर्डिंग हाउस क्रिएट करता हूँ। तो जो आज अट्ठाईस बाई अट्ठाईस में प्लान मैंने क्रिएट किया उसे पूरा डिस्कस करूँगा, क्योंकि ये बहुत ही कम दाम में लो बजट हाउस प्लान है, तो उसी के अकॉर्डिंग पूरा मैं हाउस ये बताने वाला हूँ। तो बने रहे वीडियो में लगातार। मैं हूँ पवन झगड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल स्मॉल हाउस प्लान। अगर आपने अभी तक स्मॉल हाउस प्लान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें। तो आज का जो मॉडल है उसे डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा, जिससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू देखने को मिलेगा। जो रेलिंग भी मैंने क्रिएट की है दोस्तों, बहुत ही सिंपल आयरन का रेलिंग है, ब्लैक कलर का आयरन लगा हुआ है आपका ये रेक्टेंगल स्टाइल में। और बाद बाकी बहुत ही सिंपल पिलर्स वगैरह सब कुछ सिंपल चीज़ें हैं, क्योंकि लो बजट ही क्रिएट किया है। इसके अगर हम ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है। फ्रंट से रोड है, थ्री साइड क्लोज्ड है। यहाँ से मैंने स्लोप दिया है, जैसे आप बाइक वगैरह अपनी पार्क कर सकते हैं। हालांकि लंबी कार आपकी यहाँ पर कार पार्क नहीं हो पाएगी, छोटी सी कार भी हो सकती है, बाइक वगैरह साइकिल वगैरह आप जो भी चाहेंगे आप एज अ बारंदा इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद फ्रंट में एक मैंने गेस्ट रूम दिया है, जिसके लिए विंडो दी है। और यहाँ पर साइड से देखिएगा ये डोर है और ये एक विंडो और है, जिससे आप गेस्ट रूम में आ पाते हैं। और गेस्ट रूम में वगैरह मैंने सोफ़ा वगैरह और टेबल वगैरह यहाँ पर लगा दी है, जिसे आप इस्तेमाल कर पाएंगे। तो गेस्ट रूम के बाद अब ये आपको मेन डोर मिलता है, जहाँ से एंट्री करेंगे। तो जैसे आप मेन डोर से एंट्री करते हैं तो ये अब आप आ जाते हैं एक छोटे से एरिया में। हालांकि यहाँ पर एरिया आंगन टाइप का बड़ा नहीं आपको मिल पाएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने तीन बेडरूम क्रिएट किए हैं। एक ये कॉर्नर पर आपका बेडरूम बड़ा सा मिल जाता है आपको, और एक इस साइड आपका बड़ा सा बेडरूम मिल जाता है, और ये वाला आपका किचन एरिया मिल जाता है। इसके जस्ट सामने स्टेयर्स हैं, जितने में आपकी किचन बनी है उतने में स्टेयर्स बनी है, और इन दोनों बेडरूम के बीच में आपका एक लेट एंड बाथ क्रिएट हो जाता है। तो अब अगर हम बात करें इस बेडरूम में जाने के लिए, तो आपको ये डोर दिया है, किचन में यहाँ से डोर दिया है। किचन को वेंटिलेट करने के लिए फ्रंट में विंडो भी मैंने दिया है। और ये फ्रंट में आपका लेट एंड बाथ है। इस बेडरूम में जाने के लिए या तो आप डोर इधर से दे सकते हैं या साइड से दे सकते हैं। तो तीन बेडरूम, एक किचन, लेट एंड बाथ, बारंदा वगैरह का एक बेहतरीन सा डिज़ाइन आपको मिल जाता है। अब मैं आपको ये सजेस्ट करना चाहूँगा दोस्तों, आप वीडियो को देख के चले जाते हैं, वॉच करके चले जाते हैं, लेकिन लाइक नहीं करते हैं। तो आप एक लाइक कर दिया करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है कि हमारे वीडियो को आपने वॉच किया, देखा।
तो उससे हमें मोटिवेशन मिलता है। मैं लगातार वीडियो अपलोड क्रिएट करता हूँ। एक बार लाइक ज़रूर किया करें, शेयर किया करें। अब इसके ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर की अगर हम बात करें तो ये इसका फर्स्ट फ्लोर है जो बहुत ही सिंपल है। जो फ्रंट वाला बेडरूम था वो सेम टू सेम रखा है और जो स्टेयर्स थी उसको ढकने के लिए गुमटी बना दी है, दोनों में डोर लगा दिया, विंडो, और चारों तरफ साढ़े तीन फीट का बाउंड्री और फ्रंट में एक सिंपल सा रेलिंग जो कि मैं ऑलरेडी पहले से बता चुका हूँ, और ये आपका रूफ हो गई, ढक जाता है। तो ये ओवरऑल 28 क्रॉस 28 में बन जाता है। अब इसके अगर हम कॉस्ट की बात करें, अगर इस मकान की कॉस्ट की बात करें तो देखिए, अगर आप ग्राउंड फ्लोर से बनवाते हैं तो ग्राउंड फ्लोर में क्या होता है, आपका भराई कराना पड़ता है प्लस वगैरह, मतलब कि ग्राउंड फ्लोर में काम ज़्यादा होता है। इसके बाद जब आपका फर्स्ट ग्राउंड फ्लोर बन जाता है तो फर्स्ट फ्लोर में ज़्यादा काम नहीं होता, वहाँ पैसा भी कम लगता है। तो ये लगभग अगर हम बात करें 900 स्क्वायर फीट एरिया के आसपास है, 900 से कम ही साढ़े आठ सौ के आसपास। तो इसमें लगभग अगर हम बात करें, ये उसमें तीन बेडरूम बने हैं वगैरह सारा विद फिनिशिंग की अगर हम बात करें तो सात से आठ लाख रुपए में आपका ये मकान डिज़ाइन हो जाएगा लो बजट में। मैं जो बता दूँ, ज़्यादा आपको चीज़ें नहीं यूज़ करनी, लो बजट में विद पुट्टी तक आपका ये कंप्लीट हो जाएगी। लेकिन कुछ प्राइस डिपेंड करता है कि आप किस एरिया में रहते हैं, कहाँ से बिलोंग करते हैं, क्योंकि हर जगह labour cost, material cost different होती है। अगर आप एग्जैक्ट जानना चाहते हैं कि कितना लगेगा तो आप हमारे प्ले स्टोर पर जाकर small house plan एप्लीकेशन है उसे डाउनलोड करिएगा और वहाँ पर आपको एग्जैक्ट मटेरियल और कॉस्ट बता देता है वो एप्लीकेशन कि कितना लगने वाला है। तो आप उसे डाउनलोड ज़रूर करें और लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप प्ले स्टोर पर नहीं जाना चाहते तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके भी उसे डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कोई भी डाउट है तो कमेंट करके पूछें। Thanks for watching.